हेलो फ्रेंड्स जिन बच्चों ने सब्तमबर 2021 इंटेग के लिए जान फिर जैनुरी 2022 इंटेग के लिए कनेड़ा के लिए पलाई किया था तो काफी फाइल ऐसी हैं जिनके लिए रिजेक्शन मिली है रिजेक्ट हो चुकी है तो फाइल रिजेक्ट होने के पीछे क्या कार्ण है और उनको कैसे उनका रिजेक्शन का सिलूशन कैसे किया जा सकता है उसके बारे में आजम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं तो बहुत अच्छी इंफोमेशन है आप लोगों के लिए इस वीडियो में वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखी काफी बच्चे ऐसे हैं जिनकी फाइल रिजेक्ट हो चुकी है इससे क्या है उन सुडेंट्स के पेरेंट्स भी काफी ज़़ा चिंतित नजर आ रही है उनको यह लग रहा है कि हमारे बच्चों की फाइल रिजेक्ट हो चुकी है अब इनका क्या होगा अब यह कभी कनेड़ा पहुंचेंगे जा नहीं पहुंचेंगे तो आप लोगों को जही कह रहे हूं मैं कि आप अपनी अमीद मत छोड़ो होग रखो कि आपके बच्चें जरूर कनेड़ा जाएं तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमारी observation के accordingly हमने जिये देखा है कि कौन कौन से main कार्ण है जिनकी वज़े से बच्चों को rejection मिली है तो आज पहले हम rejection के कार्ण किया है उसके बारे में बात करेंगे और उनका solution क्या है उसके बारे में भी last में आपको बताया जाएगा सो वीडियो को शुरू से लेकर एन तक जरूर देखे सबसे पहले हम बात करते हैं फाइल के रिजेक्ट होने के पीछे क्या क्या कार्ण है सबसे पहले है अब को आप इतना बताना चाहती हूँ कि अब 18,00,00 फाइल्स हैं जो अंडर प्रसेस हैं तो यहां पर यह इतनी ज़्यादा फाइल्स हो सकता है काफी बच्चों की फाइल रिजेक्ट होने का क्योंकि इतना ज़्यादा पड़ा है इसको क्लीर करने की पीछे काफी ज्यादा स्टर्ड करना पड़ रहा है तो शायद यह भी एक कारण है जो काफी बच्चों की फाइल रिजेक्ट हो हुई है आगे बात करते हैं बच्चों के प्रीवियस हिस्टरी की अगर किसी स्टूडेंट के पास करेडा की कुई प्रीविस हिस्ट्री है जैसे पहले उसने कोई वीजा अप्लाई किया था और उनको वहाँ से वीजा उंका discharge हो चुका है तो यह भी कही नगही उनके वीजा रिजाटक होने के पीछे का कारण है तो काफी बच्चों की फाइल रिजैक्ट होने के पीछे उनकी प्रीविस हिस्ट्री भी माइने रखती है तो ये भी कही न कहीं कार्म हो सकता है उसके बद आगे बाते करते हैं हम आईलर्स के बारे मोस के क्या होता है कफी दकशे हैं में लगाई होई ह Meer है तो यहां पर क्या है क्रेड़ा में क्या है दो दॉने की फाइल लखी जाती है सबसे पहले है SDS और दूसरी Non-SDS SDS में वो अले candidate आ जते हैं जिनके इच module में 6 बैंड आए पर है और Non-SDS में वो आते हैं जिनके एक जान दो module में 5 बैंड है तो जहां पर क्या है उनकी file क्या है Non-SDS 5 में रखी जाती है लेकिन यहां पर कुछ student यह स्वाल जरूर करेंगे कि हमारी file सेक्ट हो चुकी है जबकि हमारे एक जान दो module में 5 बैंड आये होई है लेकिन हमें admission भी government college और university में मिल चुकी है तो फिर भी हाई commission ने हमारी file रिजेक्ट क्यों की है तो यहां पर आपको इतना पताना चाहती हूँ कि हाई commission ने भी अपना एक agenda त्यार किया होगा माली जिए उनके पाफ 100 student है तो file काफी ज़्यादा under process है माली जिए 100 student है उनमें से 60 जा 17 student ऐसे हैं जिनके each module में 6 बैंड आये होई है और तीस student ऐसे हैं जिनके एक ना दो मडियून में 5 बैंड आये हैं तो वह क्या किन को ज़्यादा प्रैफर करेंगी पहल किसको दी जाएगी उनको दी जाएगी जिनके के इच मडियून में 6 बैंड आये हैं तो डेफिनेटली उन बच्चों को आगे रखा जाएगा तो शायर हमारे कॉटिंगली यह वी एक कार्ण है जो बच्चों की फाइल रिजेक्ट हो रही है रिजेक्शन के पीछे यह भी कही न करी यह कार्ण एक हो सकता है उसके बद आगे आजाता है एड्यूकेशनल गैब जिन बच्चों का दो दो साल का तीन साल का चार साल का स्टडी का गैब है तो यह भी कही न कहीं कार्ण हो सकता है फाइल रिजेक्ट होने के पीछी उसके बद आगे है कॉलर्ड की सिलेक्शन और फोर उंटारियो बेस्ट की ज्यादा रिजेक्शन आई है तो कॉलर्ड की सिलेक्शन का बी कोई न कोई कार्म हो सकता है बी शायद बच्चों की फाइल रिजाक्ट होई है और जहां पर बात करते हैं काफी स्टूनट भी हैं जिनकी प्रफाइल बहुत अच्छी थी लेकिन फिर भी उनको रिजैक्शन मिली है क्यों क्योंकि शैद उनकी जो कॉलेज की चॉआइसती वह सही नहीं थी जैसे कि अंटार्यो वेस्ट कॉलेज हैं उनकी फाइलर्स एक्ट हुई है तो यह बच्चे शाहिद उसी कॉलेज के अंडरा आते होगी तो यह कार्णमी को सकता है जैसे कि आपको पता है कि 2018-19 में मुझती जो क्रोना का चल रहा था ना तो सभी को यह पता था कि 2018-19 में सब कुछ बंद था तो वहां पर काफी ऐसे स्टूडंट देखने को मिल रहे हैं जिन बच्चों ने अपनी फाइल में 18-19 का अपना श्पीरियस मनाकर लगाया हुआ है कि वह किसी जगह काम कर रहे थे तो कही न कहीं जिए फेक डॉक्मेंट शोग हो रही है क्योंकि जब सब कुछ बंद था तो बच्चा कहां काम कर रहा था तो यह भी कही न कहीं कार्ण निकलकर सामने आ रहा है फाइल रिजएक्ट होने के पीछी तो यह सारे चोट-चोटी कार्ण है जिनकी वजए से फाइल रिजएक्ट हुई है तो जिनकी फाइल रिजएक्ट हुई है उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है वो जरूर कनेड़ा पहुंचेंगे तो अब हम बात करेंगे इन जो रिजेक्शन हुई है बच्चों की सब्सक्राइब करना चाहते हैं उनको आइलर्स में अपने इच मड्यून में छे बैंड लेने चाहिए अगर कोई बच्चा और छे बैंड ले सकता है एक जान दो मड्यून में उसके साड़े पांथ बैंड है तो वह और थोड़ी सी मेहनत करे तो डेफिनिटली वह इच मड उनमें छे बैंड ले सकते तांकि उन्हें जे जो रिजेक्शन है इसका सामना ना करना पड़े और अगर आपने प्रोपर देखना है कि रिजेक्ट होने के पीछे क्या कारन है तो उसके लिए आप अपने कैप्स नोड अप्लाई कीजिए वहाँ पर क्या है आपको ग्रिकल प्रफेक्ट होना चाहिए जो कवर लेटर है वो अपकर टू दी पॉइंट बना होना चाहिए और प्रफेक्ट होना चाहिए तो यह भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है उसके बाद जो भी कोर्स हमने चूज किया है वो जो स्टड़ी आपने इंडिया में की है ना उससे होना बहुत ज़रूरी है तो कोर्स अपनी पढ़ाई से चूज करें ताकि आपको जो रिजेक्ट हो रहे हैं केसी जिनका सामना ना करना पड़े अगर आपका स्टड़ी का गैब है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन आपका जो स्टड़ी का गैब है उसको आपने चाहिए और सही जो अपने जैनुन होने चाहिए और सही डंग से अपने शो करने हैं और आपको यह कहूंगी कि आपने एजन के उपर आखे बंद करके विश्वास नहीं करना आपकी files त्यार हो चुकी या आपने sign करने हैं तो उससे पहले उसे ध्यान से पढ़े सारे document चेक करें जो भी आपके form लगाए गए हैं उनको सबसको पुरे ध्यान से चेक करें पढ़े और उसके बाद ही उसके उपर sign करें ताकि बाद में आपको खमयाजा रुपतना ना पढ़ें तो इन छोट-छोटी बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए क्योंकि कोई भी जानकरी अपने लेनी है ना तो आपको कनिडा की जो option website है वहां मिल जाएगी वेबसाइट नोट कर सकते हैं आप www.cic.gc.ca वहां जाकर अपड़ेटेर में कोई भी जानकरी ले सकते हैं किसी भी वीजे के बारे में किसी की बातों के उपर स्कीन पर करने से पहले आप खुद देखिए आपके पास नेट है नेट की फसिल्टी है लैप्टॉप है कम्प्यूटर है एवन कि आपके सेलफोन के उपर भी आप पुरा जानकरी निकाल सकते हैं तो एजन की उपर बिल्कुला आखे बंग करके विश्वास ना कीजिए तो कि हम अपकी हेल्प करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि आपकी प्रॉपर हेल्प हो सके आपके साथ दोखा ना हो और आपकी फाइल रिजेक्ट ना है इसको जादा जादा लाइक और शेयर जरूर करें ताके जिन बच्चों की फाइल रिजेक्ट होई है उन तक यह विडियो जरूर पहुंचे उनकों के कारणों का पता लग सके और अगर आप हमसे बाचित करना चाहते हैं वीजिक के बादे में कुछ जानकर लेना चाहते है तो अब हमारे पीछे दिये नंबर 988829500 इस नंबर के उपर आप संपर्व कर सकते हैं और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वारी सारी वीडियो उससे पहले आप देख सके तो प्लीज वीडियो को जा यालाइ को चेर जरूर करें तो यारी याराइब झालिके हैं यू